वेदवाणी देववाणी प्रतिदिन_एक वेद_मंत्र। आज के वेद मंत्र का विषय है हमें वसु मिले। यह ऋग्वेद के आठवें मंडल का चौवालीसवां सूक्त का पंद्रहवा मंत्र है। ऋषि विरूप आंगिरस, देवता अग्नि, छंद गायत्री। ओम यो अग्निं तन्वो दमे देवं मर्तः सर्पयति तस्मा इत दिदयत वसु। शब्दार्थ, यह जो मर्तः मनुष्य, तन्वः शरीर के, दमे ग्रह में या दमन में, देवम देव, अग्निम अग्नि का, सर्पयति सेवन करता है, यजन करता है, तस्मै उसके लिए, इत ही यह अग्निदेव, वसु ऐश्वर्य को, दिदयत देता है। वेदवाणी देववाणी प्रतिदिन_एक वेद_मंत्र। आज के वेद मंत्र का विषय है हमें वसु मिले। ओम यो अग्निं तन्वो दमे देवं मर्तः सर्पयति तस्मा इत दिदयत वसु। ऋग्वेद का यह आठवें मंडल का चौवालीसवें सूक्त का पंद्रहवा मंत्र है। इस मंत्र का ऋषि विरूप आंगिरस, देवता अग्नि, छंद गायत्री। शब्दार्थ, यह जो मर्तः मनुष्य, तन्वः शरीर के, दमे ग्रह में या दमन में, देवम देव, अग्निम अग्नि का, सर्पयति सेवन करता है, यजन करता है, तस्मै उसके लिए, इत ही यह अग्निदेव, वसु ऐश्वर्य को, दिदयत देता है। हे मनुष्यों, वसु देने वाले जिस अग्नि को तुम ढूंढते हो वह कहीं बाहर नहीं है, वह तो हमारे अंदर है, हमारे शरीर में ही विद्यमान है। वह अग्नि हमारे शरीर के घर में, हमारे शरीर रूपी यज्ञशाला में नाना प्रकार से जल रहा है, प्रदीप्त हो रहा है। जो मनुष्य इस शरीर ग्रह में जलने वाले देव अग्नि का ठीक प्रकार पूजन करता है, उसे ही बस अभिष्ट फल मिलता है। ये देखो, जठर अग्नि से लेकर आत्माग्नि व परम आत्माग्नि तक, पार्थिव अग्नि से लेकर परम दिव्य अग्नि तक सब स्वरूपों में अग्निदेव हमारे शरीर रूपी यज्ञ गृह में ही जल रहा है। यदि नियमित भोजन, शयन और व्यायाम आदि द्वारा जठराग्नि का ठीक प्रकार परिचलन करेंगे तो हमें शारीरिक वसु मिलेगा।
यदि हम प्राणायाम आदि से प्राण अग्नि का सेवन करेंगे तो हमें प्राण बल मिलेगा। सूक्ष्म प्राण अग्नि में व इंद्रिय अग्नि में हवन करने से हमें इच्छा, संयम व शब्द आदि विषयों का वसु प्राप्त होगा। चित्त अग्नि की ठीक परिचर्चा से हमें वासना शुद्धि प्राप्त होगी। मन रूपी अग्नि का विधिवत यजन करने से हमें बहुमूल्य विचारों की निधि खजाना प्राप्त हो जाएगी और बुद्धि अग्नि के पूजन से ज्ञान का दिव्य ऐश्वर्य भी हस्तगत हो जाएगा। इस प्रकार आत्मसंयम योग अग्नि में सब प्रकार के कर्मों का हवन करने से तथा आत्म अग्नि में व ब्रह्म अग्नि में नाना प्रकार के उच्च यज्ञ करने से हमें वे सब ऊंचे से ऊंचे अध्यात्म ऐश्वर्य प्राप्त हो जाएंगे जिनके लिए देव भी तरसते हैं। इसलिए हे मनुष्यों, आओ हम अपने शरीर के दम में दमन करने में ही उस सच्चे अग्नि को ढूंढ लें जिसकी ज्वालाएं हमारे काय, प्राण, मन आदि में जल रही है। उसी के हवन से हमें वसु मिल सकता है। केवल उसी के यजन से हमें सब ऐश्वर्य मिल सकता है। जो मनुष्य शरीर के गृह में या दमन में देव अग्नि का सेवन करता है, यजन करता है, उसके लिए ही यह अग्निदेव ऐश्वर्य को देता है। ओ ॐ यो अग्निं तन्वो दमे देवं मर्तः सर्पयति तस्मा इत दिदयत वसु। देववाणी वेदवाणी प्रतिदिन_एक वेद_मंत्र। ओम शांति शांति शांति।